Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी कॉम्बो लेके आई हूँ। आज मैं बनाऊँगी मटर पुलाव, उसके साथ मैं बनाऊँगी पनीर की मसाला करी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो फिर चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं बनाऊँगी मटर पुलाव। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक प्रेशर कुकर लिया है। अब इसमें हम डालेंगे दो चम्मच देसी घी। घी को अच्छे से गरम करेंगे। घी एक बार गरम होने के बाद हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा। उसके साथ हम डालेंगे ये सारे खड़े मसाले। अब इसमें डालेंगे हम काजू। सारी चीज़ को हम अच्छे से फ्राई करेंगे। अब इसमें डालेंगे हम कटा हुआ ग्रीन चिली, कटा हुआ अदरक। अब इसको हम एक मिनट के लिए फ्राई करेंगे। अब इसमें हम डालेंगे एक बड़े कप ग्रीन मटर। ग्रीन मटर को हम एक से दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे। मटर को हमने दो मिनट के लिए फ्राई कर लिया है। अब इसमें डालेंगे हम भिगो के रखा हुआ बासमती राइस। मैंने यहाँ पर एक कप बासमती राइस लिया है। अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। अब इसमें डालेंगे डेढ़ कप पानी। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। एक चम्मच डालेंगे गरम मसाला पाउडर। अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। अब हम प्रेशर कुकर को बंद करेंगे और एक सीटी आने तक इसको कुक करेंगे। ये देखिए प्रेशर कुकर में हमारा एक सीटी आ गया है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे। अब हम कुकर के गैस पूरा जाने तक वेट करेंगे। थोड़ी देर बाद हम प्रेशर कुकर को ओपन करेंगे। ये देखिए हमारा मटर पुलाव बनके तैयार हो गया है। एक बार इसको हल्के हाथ से मिक्स करेंगे और इसको पाँच मिनट के लिए अलग रखेंगे। उसके बाद हम इसको सर्व करेंगे। तो ये देखिए पाँच मिनट हो गया है और हमारा मटर पुलाव पूरी तरह से बनके तैयार हो गया है। अब इसको हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे।
अब हम बनाएँगे पनीर मसाला करी। इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है 200 ग्राम पनीर। पनीर को मैंने इस तरह से क्यूब्स में कट कर लिया है। अब इसमें डालेंगे हम आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच रेड चिली पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, आधा चम्मच डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। अब इसे हम हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। अब हम पनीर को पाँच मिनट के लिए अलग रखेंगे। अब हम एक मसाला पाउडर तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने लिया है आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच धनिया, आधा चम्मच सौंफ, एक स्टार अनीस, एक दालचीनी का टुकड़ा, दो से तीन लौंग। अब हम सारी चीज़ को थोड़ी देर के लिए फ्राई करेंगे। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच काली मिर्च। अच्छे से सारे मसाले को फ्राई करेंगे और इसका एक पाउडर बना लेंगे। अब हम कढ़ाई लेंगे, इसमें डालेंगे तीन चम्मच तेल। तेल गर्म होने के बाद हम इसमें डाल देंगे पनीर को। पनीर को हम हल्का सा फ्राई करेंगे। ये देखिए पनीर को हमने फ्राई कर लिया है। अब हम सेम कढ़ाई में डालेंगे आधा चम्मच जीरा, एक तेज पत्ता, हल्का सा इसको फ्राई करेंगे। अब इसमें डालेंगे कटा हुआ प्याज। यहाँ पर मैंने तीन मीडियम साइज़ के प्याज को लिया है। प्याज को पूरा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अच्छे से इसको फ्राई करेंगे। अब इसमें डालेंगे हम मसाला पाउडर जो हमने पहले से बना के रखा था। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच रेड चिली पाउडर, एक चम्मच डालेंगे गरम मसाला पाउडर। सारी चीज़ को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें डालेंगे कटा हुआ टमाटर। यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर को लिया है। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और टमाटर को स्मूथ होने तक फ्राई करेंगे। ये देखिए टमाटर अच्छे से स्मूथ हो गया है। अब इसमें डालेंगे दो से तीन चम्मच दही, अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। अब इसमें डालेंगे काजू पाउडर को। हमने काजू को अच्छे से पाउडर करके रखा था। अच्छे से इसको मिक्स करेंगे।
अब हम इसमें डालेंगे डेढ़ कप पानी, अच्छे से इसको बॉईल करेंगे। अब इसमें हम फ्राइड पनीर को डाल देंगे। अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। अब हम इसे कवर करेंगे और लो फ्लेम में हम इसको पाँच मिनट के लिए कुक करेंगे। पाँच मिनट के बाद हम कवर को निकालेंगे। अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। अब इसमें डालेंगे हम कसूरी मेथी। कसूरी मेथी डालने के बाद हम इसको दो मिनट के लिए पकाएँगे। अब हम पनीर को गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो ये देखिए हमारा पनीर मसाला करी बनके तैयार हो गया है। वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय। Thanks for watching.